जय हिंद साथियों, नमस्कार मेरे सभी प्यारे विद्यार्थियों को मेरा बहुत सारा प्यारा आशीर्वाद है, इसे स्वीकार कीजिए और इस video को देखते हैं कि इस video में क्या है कुछ नया आपके लिए। तो मैं आप सभी से बता दूं, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। तो प्यारे इस video के माध्यम से आप सबसे बहुत टाइम बाद आज मुलाकात हो रही है, क्योंकि मेरी आदत है दरअसल कि ऐसे बेकार की बातें यूट्यूब पे आके ना किया जाए तो ज्यादा ही बेहतर है, क्योंकि हमारा ऐसा कोई प्रोफेशन नहीं है। तो प्यारे हुआ क्या कि जब मैं जिस कोचिंग में मैं पढ़ा रहा था पिछले दो तीन महीने पहले, मैं उस कोचिंग को छोड़ दिया। कुछ ऐसी टर्म्स एंड कंडीशंस थी जहां पे मैं आगे सर्वाइव नहीं कर सकता था, मेरी उनकी बात बन नहीं रही थी कि मैं आगे कंटिन्यू करूं। तो इसी बीच जिन बच्चों को मैं पढ़ा रहा था तो उनसे मेरा कनेक्शन टूट गया। तो इस बीच में बहुत तमाम सारे बच्चों का मैसेज आया कि सर अगर आप यहाँ नहीं पढ़ा रहे हैं तो कुछ गाइड कर दीजिए, guidance chahiye. तो होता क्या है कि अक्सर हर नए साल पे बच्चा अपने अगले एग्जाम को लेके नए नए प्लान, नए नए strategy बनाते हैं। तो इसी बीच में क्या हुआ कि इस पिछले सात आठ दिनों में मेरे पास कुछ ऐसे मैसेज आए हैं बहुत ही शानदार, तो मुझे लगा कि एक video बना ही देना चाहिए। उन बच्चों से आज मैंने बात भी की है, आज मैं थोड़ा फुर्सत में था, छुट्टी में था। तो प्यारे मैं आप सबसे यही बताने आया हूं कि my dear, अगर आप पक्का सच में सिलेक्शन लेना चाहते हो, बहुत डेडिकेटेड स्टूडेंट हैं आप, मतलब आपका डेडिकेशन एकदम एक्सट्रीम लेवल पे है और नहीं भी है फिर भी सिलेक्शन चाहते हैं, तो एक छोटी सी बात, दरअसल आप यूट्यूब पे मेरे ऐसे ज्ञानवर्धक बातें नहीं देखते होंगे, क्योंकि भाई हम क्या हैं कि जेन्युइन वाले टीचर हैं, ऑफलाइन के टीचर हैं, मतलब हमें वो इन्फ्लुएंसर वाला काम नहीं आता है कि फालतू की बातें आके फेक मोटिवेशन देते रहें यूट्यूब पे, है ना। और <clears throat> इस तरह की बहुत सारी चीजें चल रही है। तो अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं प्यारे, तो my dear मैं आप सबको बताना चाहता हूं कि आप जहां भी रह रहे हैं, कोई जरूरी नहीं दिल्ली मुखर्जी नगर आके ही पढ़ना है, जहां भी जिस भी क्षेत्र में आप रह रहे हैं वहां के आसपास के इलाके में जो भी बढ़िया कोचिंग इंस्टीट्यूट है वहां जाके उन टीचर से आप ऑफलाइन में पढ़िए। और ऑनलाइन भी कुछ दो चार टीचर बहुत ही अच्छे पढ़ा रहे हैं प्यारे, आप उनसे पढ़ सकते हैं। सबसे बड़ा काम आपको ये करना है कि जो इन्फ्लुएंसर्स है ना, जो लौंडे एक दो बार सिलेक्शन लेके कुछ लड़के लड़कियां, अरे हद तो तब हो जाती है जब कुछ टीचर्स आके फालतू के बकवास कर रहे होते हैं। तो प्यारे my dear यही कोशिश करना है कि जो लड़के यूट्यूब पे आके कोई अपनी सैलरी स्लिप दिखा रहा होता है, कोई कहता है देखिए मेरा गवर्नमेंट क्वार्टर है, मैं इसमें रहता हूं, ये वो फलान ढिमकाना, डेली आके इसी भसड़बाजी कर देना है। बच्चों का सबसे ज्यादा टाइम इन्हीं में बर्बाद हो रहा है, अधिकांश टाइम इन्हीं में बर्बाद हो रहा है। मतलब दिन भर अगर आप YouTube पे कोई क्लास वगैरह कोई भी टॉपिक देखने जा रहे हैं तो क्लास के टाइम से ज्यादा टाइम आप इसी में गुजार दे रहे हैं। तो my dear अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो इन इन कचरों से बच के रहो। मतलब वो ऐसी ऐसी बातें करेंगे कि आपको बहुत मसालेदार लगेगा और आप देखने की कोशिश कीजिएगा।
समझ पा रहे हैं इस बात को? तो my dear, इस video को और ज्यादा आगे ना बढ़ाते हुए मैं एक ही बात कहना चाहता हूं कि अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो आपका अपना मोटिवेशन, अपना सेल्फ मोटिवेशन होना चाहिए। अपने माँ बाप को याद करो, उनके चेहरे की उन झुर्रियों को याद करो, आपके मेहनत करने की वो मजबूरियां बन जाएंगी। इन इन झूठे चोचलेबाजों से बच के रहो, क्या चाहे कोई टीचर ऐसा इन्फ्लुएंसर बन रहा हो या कोई यूट्यूबर, ऐसे गंद में मत पड़ो, चुपचाप सिलेबस कंप्लीट करो। और अगर सिलेबस के बारे में समझ नहीं है तो अपने किसी टीचर से या किसी ऑफलाइन एजुकेटर से जाके मिलिए और उनसे guidance लीजिए। अगर मेरी आवश्यकता है, अगर आपको मेरा गाइडलाइन चाहिए तो my dear, मेरा टेलीग्राम का जो लिंक है इसके डिस्क्रिप्शन में मैंने पिन कर दिया है, वहां से टेलीग्राम पे जुड़िए। मैं डेली अपने विद्यार्थियों के लिए रूटीन और डिसिप्लिन शेयर करता हूं कि, और सबसे बड़ी बात, सिलेक्शन के लिए डिसिप्लिन मेंटेन रखना होगा आपको। समझ पा रहे हैं इस बात को? तो डेडिकेशन के साथ बस मेहनत कीजिए, मॉक लगाइए डेली, जितना ज्यादा मॉक लगा सकते हैं, है ना भाई। बाकी अगर आपको आवश्यकता होगी तो आप मुझे टेलीग्राम पे आप ये करना, फिर मैं वहां से आपको गाइड कर दूंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगली video में फिर कभी काफी टाइम समय बाद। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.